गुड आफ्टरनून प्यारे बच्चों। बहुत अच्छे। आज तो स्क्रीन फुल आ रही है। चलो। तो लास्ट क्लास में हम लोगों ने क्या क्या चीज़ें डिस्कस की? हम लोगों ने डिस्कस किया था स्लोप का फ़िज़िकल मीनिंग क्या होता है। स्लोप का फ़िज़िकल मीनिंग क्या होता है, ये हमने देखा। अगर वेलोसिटी टाइम ग्राफ दिया हुआ है तो स्लोप क्या बताएगा? एक्सेलरेशन डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ दिया हुआ है तो स्लोप क्या बताएगा? वेलोसिटी इस तरह की चीज़ें हम लोगों ने डिस्कस की थी। एरिया आज डिस्कस करते हैं कि एरिया किसी भी कर्व का क्या बताता है। एरिया से क्या मतलब होता है, ये चीज़ें हम देख लेते हैं आज। <clears throat> जैसे मान लो वही अपना पुराना ग्राफ ले लेते हैं वेलोसिटी वर्सेस टाइम। कोई भी एक छोटा सा कर्व ले लेते हैं या कोई एक स्ट्रेट लाइन ले लेते हैं, कुछ भी ले लो। ये स्ट्रेट लाइन क्या रिप्रेजेंट कर रही है? स्ट्रेट लाइन ये रिप्रेजेंट कर रही है, टाइम तो बढ़ रहा है लेकिन वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड क्या है? कांस्टेंट। कांस्टेंट वेलोसिटी के लिए ये कर्व हम बनाएँगे। अब ये जो कर्व है, इसके नीचे का जो ये एरिया है, ये आपका क्या रिप्रेजेंट करेगा? अगर ध्यान से देखा जाए, इसके एरिया निकालने में मैं ये चीज़ और ये वाली चीज़ का मल्टीप्लीकेशन करूँगा। ये वाली जो चीज़ है, ये आपकी वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड देगी, ठीक। ये हाइट क्या देगी? वेलोसिटी। और ये क्या देगा? टाइम का डिफरेंस। जैसे मान लो ये टी टू टाइम होगा, यहाँ से लेके यहाँ तक का टाइम क्या है? टी टू, और यहाँ से लेके यहाँ तक का टाइम क्या है? टी वन, ठीक। ज़ीरो से मेजर करेंगे ना, तो ये वाला जो गैप है ये आपका बताएगा T two minus T one. T two minus T one is basically time and this is basically velocity. Velocity into time, ये चीज हमको मिल रही है, वेलोसिटी इनटू टाइम। वेलोसिटी क्या चीज होती है? Change in displacement upon change in time. और ये वाली जो चीज है बेसिकली ये चेंज इन टाइम है, delta T, T two minus T one. तो T two minus T one मतलब डेल्टा टी, डेल्टा टी से डेल्टा टी कैंसिल आउट हो गया, तो क्या मिला? डिस्प्लेसमेंट या चेंज इन डिस्प्लेसमेंट, ठीक। तो बेसिकली यहाँ पे हुआ क्या, जो वाई एक्सिस है और जो एक्स एक्सिस है, इन दोनों का हमने मल्टीप्लाई कर दिया। किसी भी चीज का एरिया निकालने के लिए, किसी भी चीज का एरिया निकालने के लिए हम वाई एक्सिस और एक्स एक्सिस का मल्टीप्लीकेशन कर रहे हैं, ठीक। वाई एक्सिस और एक्स एक्सिस का क्या कर रहे हैं? मल्टीप्लीकेशन। वेरी गुड, सीमा का आंसर आया displacement. Nisha good afternoon, good afternoon बेटा। अच्छा, तो ये चीजें हुई। तो हम अगर कभी भी किसी भी कर्व का हमें स्लोप निकालना है, अगर हमें स्लोप निकालना है, वाई एक्स ये लाइन दी हुई है, स्लोप निकालने के लिए क्या करते थे? Y axis upon X axis कर देते थे और इसको लिख देते थे change in Y upon change in X. लेकिन जब कभी भी स्लोप नहीं निकालना हो, एरिया निकालना हो, तो क्या करेंगे? Y axis into X axis, इसमें चेंज लगा दो, ठीक। यानी इन दोनों एक्सिस का मल्टीप्लीकेशन एरिया देगा और Y axis upon X axis क्या देगा? स्लोप। क्या इतनी चीज क्लियर है? बहुत क्वेश्चन बनाए जा सकते हैं और बनते हैं, ठीक। स्क्रीनशॉट ले लें, बस आपको ये याद रखना है, एरिया निकालना है दोनों को मल्टीप्लाई कर दो, और अगर स्लोप निकालना है दोनों को डिवाइड कर दो।
खत्म। अच्छा, अब देखो क्वेश्चन कैसे बनेगा। बार बार वो आपके बुद्धिमत्ता पे क्वेश्चन मार्क खड़ा करेगा एग्जामिनर। कैसे? जैसे ध्यान से देखें, अगर हम स्लोप पे चर्चा करें, एक ग्राफ आपको दे दें, potential versus I, Ohm's law पढ़ा होगा, V is equal to क्या होता है, I R, tenth में पढ़ा होगा आपने, ठीक। तो ये पोटेंशियल है और ये करंट है, और आपको मैं दो लाइनें दे दूँ, एक लाइन मैंने ये दे दी लाइन नंबर वन, और एक लाइन मैंने ये दे दी लाइन नंबर टू। मैं आपसे ये पूछूँ, ये जो लाइन है ये क्या रिप्रेजेंट कर रही है, इसका स्लोप क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, बताइए, रिप्लाई करिए। स्लोप क्या चीज है? वेरी गुड, निशा ने बताया resistance, resistance, Seema very good. Slope क्या बताएगा? ये एक्सिस अपॉन ये एक्सिस, मतलब y upon x, y क्या है v, x क्या है i, मतलब i को अगर मैं नीचे ले जाऊँ तो v upon i क्या होगा, रेजिस्टेंस। अब सवाल यहाँ से शुरू होता है, इसका रेजिस्टेंस है R1, इसका रेजिस्टेंस है R2। सवाल ये पूछा गया कौन बड़ा होगा, R1 या R2? First, very good, R1। Question JEE ने क्या पूछा, जेई ने इस कर्व को उल्टा कर दिया, उसने दो लाइनें बनाई, यहाँ पे वन यहाँ पे टू, ये बनाया आई, सॉरी ये बनाया वी और ये बनाया आई। अब पूछा कौन सा रेजिस्टेंस बड़ा है, कौन सा रेजिस्टेंस बड़ा है? वेरी गुड, R2 बड़ा होगा। क्यों? क्योंकि अब यहाँ पर हमें रेजिस्टेंस नहीं मिल रहा है, इसका स्लोप क्या बता रहा है, I upon V, I upon V कर देंगे तो रेजिस्टेंस ना मिलके वन अपॉन रेजिस्टेंस मिलने लगेगा। वन अपॉन रेजिस्टेंस इसका बड़ा है, वन अपॉन रेजिस्टेंस इसका बड़ा है, मतलब इसका रेजिस्टेंस छोटा रहा होगा, क्योंकि रेजिस्टेंस डिनोमिनेटर में है ना, और इसका रेजिस्टेंस बड़ा रहा होगा, वन अपॉन आर बताने लगे ये। तो इस तरह की थोड़ी बहुत चर्चाएँ इसमें आती रहती हैं। अब जैसे कि मैं इसको रफ कर देता हूँ, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट ना लगे तो स्क्रीनशॉट ना ले, रफ कर देता हूँ और चर्चाएँ करते हैं। जैसे कि आप लोगों ने पढ़ा होगा वर्क, नाइन्थ में पढ़ा होगा, वर्क क्या होता है, force into displacement, force into displacement. मान लो आपको फोर्स दिया हो, डिस्प्लेसमेंट दिया हो और इस तरह का कुछ ग्राफ दे दे, बताओ इसका एरिया क्या बताएगा? फोर्स वर्सेस डिस्प्लेसमेंट कर्व का एरिया क्या रिप्रेजेंट कर रहा है? ये जो एरिया है अगर मैं ये निकाल लूँ तो मैंने क्या निकाल लिया, वर्क निकाल लिया। वेरी गुड सीमा, क्योंकि एरिया क्या बताता है, y axis into x axis, y में क्या है फोर्स, एक्स में क्या है डिस्प्लेसमेंट, दोनों का मल्टीप्लाई कर दिया तो क्या निकल आया, वर्क। अच्छा, इस, इसको मैं थोड़ा इस तरह से अगर पूछूँ कि ये फोर्स हो जाए और ये टाइम हो जाए, ये कर्व हो जाए, अब बताइए इसका स्लोप क्या बताएगा?
फोर्स वर्सेस टाइम कर्व का स्लोप। अच्छा, मैं इसका स्लोप नहीं पूछ रहा हूँ, मैं तुमसे एरिया पूछूँगा। एरिया पे चर्चा चल रही है तो पहले एरिया कवर करते हैं। ये मान लो मैंने एक ग्राफ बनाया, अब इसका जो एरिया है ये क्या बता रहा है? फोर्स वर्सेस टाइम कर्व का एरिया वर्क नहीं बताएगा, थोड़ा दिमाग लगाना पड़ेगा। क्या आप लोगों को फोर्स की डेफिनेशन याद है? वेलोसिटी भी नहीं बताएगा, गलत। क्या आप लोगों को फोर्स की डेफिनेशन याद है? फोर्स क्या होता है? फोर्स की basic definition, rate of change of, rate of change of linear momentum, rate of change of linear momentum is called force. मतलब इसका मतलब यहाँ पे समझते हैं, रेट ऑफ चेंज ऑफ, जब रेट ऑफ चेंज ऑफ आएगा तो टाइम के रिस्पेक्ट में हमको देखनी पड़ेंगी चीजें। तो यानी कि टाइम के रिस्पेक्ट में कोई चीज चेंज हो रही है, क्या चेंज हो रहा है? मोमेंटम। अभी आपने डिफरेंशिएशन ज्यादा नहीं पढ़ा है तो मैं डेल्टा का सिंबल यूज करता हूँ। ये जो चीज है पी, इसको बोला गया मोमेंटम। और मोमेंटम क्या चीज होती है? मास इनटू वेलोसिटी। कोई चीज है जिसमें मास है उसको मैं बी वेलोसिटी से फेंक दूँ तो उसमें क्या आ गया? मोमेंटम। इन दोनों को प्रोडक्ट आ गया। अच्छा, तो इसको क्या लिखा गया? Change momentum mass into velocity upon change in time. जब कोई बॉडी चल रही है और उसमें अगर मास चेंज नहीं हो रहा है तो मास को हम बाहर ले सकते हैं। मास को अगर हम बाहर ले लें तो कौन चेंज हो रहा है समय के साथ? वेलोसिटी, क्योंकि एक समय के बाद वो रुकेगा भी, यानी उसकी वेलोसिटी चेंज हो रही है। और rate of change of velocity जो होती है इसी को हम क्या बोलते हैं? एक्सेलरेशन। और आपने फार्मूला क्या पढ़ा है? मास इनटू एक्सेलरेशन, ये आपने पढ़ा है। लेकिन बेसिक फार्मूला क्या है? बेसिक फार्मूला ये है, force is equal to change in momentum upon change in time. अब ध्यान से देखें, ये जो आपका कर्व है इसका अगर एरिया में बात करूँ तो एरिया क्या बताएगा? एरिया बताएगा फोर्स इनटू ये जो है ये चेंज इन टाइम है ना, चेंज इन टाइम। अगर मैं इस चेंज इन टाइम का मल्टीप्लाई कर देता हूँ तो force into change in time किसके बराबर हो जाएगा? चेंज इन मोमेंटम के बराबर हो जाएगा। यानी इसका जो एरिया है वो आपका चेंज इन मोमेंटम बताएगा। तो जब कभी भी ये ग्राफ आपको दिया जाएगा तो आपसे ये पूछा जाएगा कि इतने समय में मोमेंटम में चेंज कितना हुआ। ध्यान से देखें, बहुतों को तो फोर्स की बेसिक डेफिनेशन ही नहीं पता है, मास इनटू एक्सेलरेशन ही रटते आ रहे हैं, कैसे काम चलेगा? स्क्रीनशॉट ले लो।
क्या इतनी कहानी क्लियर है या किसी को डाउट है? अच्छा, आपको न्यूमेरिकल करते हैं। जैसे ये न्यूमेरिकल आया नीट में 1994, क्या पूछ रहा है? The displacement time graph of a moving particle is shown below. Instantaneous velocity of the particle is negative at the point. तुमको चार पॉइंट दिए गए हैं सी डी ई एफ, इसमें किस पॉइंट पे इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी आपकी निगेटिव होगी ये बताना है। कल मैंने आपको बताया था इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी निकालने का तरीका। उस पॉइंट पे हमें क्या कर देना होता है, स्लोप खींचना होता है, टेंजेंट खींचना होता है। फिर उस टेंजेंट को देख के हम जज करते हैं कि ये पॉजिटिव स्लोप बनाएगा या निगेटिव स्लोप बनाएगा। सीमा का आंसर बिल्कुल सही है। देखें, जैसे मान लो यहाँ पे मुझे स्लोप, यहाँ पे मुझे अगर निकालना है वेलोसिटी, इंस्टेंटेनियस, इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी, तो वेलोसिटी क्या होता है? डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम या change in displacement upon change in time, मतलब ये अपॉन ये, मतलब स्लोप टेन थीटा। तो यहाँ पे हम टेंजेंट खींचेंगे तो कुछ ये आया, और मुझे पता है ये वाली कौन सी स्लोप की लाइन होती है, पॉजिटिव स्लोप की लाइन। क्यों? क्योंकि इस लाइन में y लगातार बढ़ रहा है और x भी लगातार बढ़ रहा है, यानी न्यूमरेटर भी इंक्रीज हो रहा है, डिनोमिनेटर भी, इसलिए पॉजिटिव स्लोप। यहाँ पे स्लोप देखा जाए तो जीरो हो गया, यहाँ पे स्लोप देखा जाए तो निगेटिव हो गया, यहाँ पे देखा जाए तो अगेन पॉजिटिव। हमसे क्या पूछा है? निगेटिव। तो ये वाला पॉइंट हो गया और आंसर क्या हो गया ये। ध्यान से देख लें, कल का लेक्चर अगर समझ में आया होगा तो ये क्वेश्चन आपके लिए मजाक था। नेहा का आंसर सही है, राहुल का सही है, निशा का सही है, very good. Good afternoon Galaxy 12, Galaxy J two. अच्छा, <clears throat> अगला न्यूमेरिकल, यहाँ पर आपको चार पॉइंट दिए हुए हैं। A particle shows the distance time curve as given in the figure. Maximum instantaneous velocity किधर होगी बताओ? नीट 2008 का क्वेश्चन, प्रूफ कर दो कि ये मजाक है। मैक्सिमम बताना है, मैक्सिमम। ध्यान से देखें निशा, आंसर गलत है। वेरी गुड। अच्छा, तुम ऑप्शन डी बता रहे हो कि कहाँ गया विशाल? ऑप्शन, ऑप्शन बताइए, ये जो स्मॉल में लिखा है ना ए बी सी डी, ये बताइए, कैपिटल में मत बताइए। वेरी गुड, राहुल का आंसर सही है, ऑप्शन डी। देखो कैसे, हमें क्या बताना है, maximum instantaneous velocity. Instantaneous velocity क्या होती है? उस जगह का स्लोप होता है, जिस जगह स्लोप हमारा वर्टिकल की तरफ ज्यादा झुका होगा वही आपकी मैक्सिमम इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी होगी। अगर मैं बात करूं इस पॉइंट की, कौन सा कलर चलेगा यहाँ? ये चल सकता है। अच्छा यहाँ पे अगर मैं टेंजेंट की बात करूँ तो टेंजेंट कुछ इस तरह से बना, ये आपकी वेलोसिटी हो गई वेलोसिटी एट ए पॉइंट। यहाँ पे अगर मैं टेंजेंट की बात करूँ तो वेलोसिटी कुछ इस तरह से बनेगी, ये हो गई वेलोसिटी एट बी। यहाँ पे अगर मैं टेंजेंट की बात करूँ तो वेलोसिटी कुछ इस तरह से बनेगी, ये हो गई वेलोसिटी एट सी, और यहाँ पे हो गई वेलोसिटी एट डी। तो सबसे ऊपर कौन है? सी, यानी सी की वेलोसिटी क्या है? ज्यादा। सी की वेलोसिटी, सी की वेलोसिटी ज्यादा है, मतलब ऑप्शन क्या हो गया? डी। विशाल यादव गलत है भैया, टेंजेंट खींचना नहीं आता, नहीं आता तो सीखें, बहुत सी चीजें सीखने, किसी कोई डाउट हो पूछो। अगला क्वेश्चन, इसमें से बताना है कौन सा मोशन पॉसिबल नहीं है। Which of the following curve does not represent the motion in one dimension, बताइए। ये एक्चुअली मोशन नहीं है, ये कॉमन सेंस है। कॉमन सेंस से आप बता सकते हो कि मोशन कौन सा पॉसिबल होगा, कौन सा पॉसिबल नहीं होगा। फिजिक्स इसमें लगेगी नहीं, कॉमन सेंस लगाना। बताएँ, मास्टर इंतजार कर रहा है। सीमा का आंसर आया डी, गलत है। सुमित गलत, विशाल यादव सही। देखें क्यों, देखो वन डायमेंशन मोशन का मतलब है एक स्ट्रेट लाइन में मोशन। अच्छा, एक स्ट्रेट लाइन में मोशन का क्या मतलब हुआ? एक ही टाइम पे वेलोसिटी क्या होगी? एक ही डायरेक्शन में होगी ना। एक ही टाइम में वेलोसिटी की डायरेक्शन क्या होगी? एक। ऐसे अगर मान लो पार्टिकल चल रहा है या पार्टिकल ऐसे चल रहा है, जिस टाइम पे आपने देखा या तो उधर जा रहा होगा या तो इधर, एक ही टाइम में दो वेलोसिटी तो पॉसिबल नहीं हो सकती ना। देखें यहाँ पे इस टाइम पे ये वेलोसिटी है, इस टाइम पे ये वेलोसिटी है, इस टाइम पे ये वेलोसिटी है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। यहाँ पे भी देखें एक टाइम पे एक ही वेलोसिटी है, एक टाइम पे एक ही इंटरसेक्शन आ रहा है। यहाँ पे देखें एक टाइम पे एक ही इंटरसेक्शन है, इस टाइम पे ये इंटरसेक्शन, इस टाइम पे ये इंटरसेक्शन, लेकिन यहाँ पर एक टाइम में दो वेलोसिटी दिख रही हैं जो कि पॉसिबल नहीं है। स्क्रीनशॉट ले लें। तो ये फिजिक्स थोड़ी ना था, ये तो कॉमन सेंस था। अगला क्वेश्चन, यहाँ पर जो ग्राफ आपको दिया हुआ है वो फोर्स वर्सेस टाइम का दिया हुआ है। किसका? फोर्स वर्सेस टाइम। और हमसे क्या पूछा है? Change in momentum of the particle over the time interval. इन दोनों का मल्टीप्लाई करें तो क्या आएगा? फोर्स की डेफिनेशन क्या होती है? Change in momentum upon change in time. इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दें, क्या आ गया? चेंज इन मोमेंटम। निकाल के बताओ, <clears throat> निकाल के बताएँ। इसमें क्या करना है? एरिया लेना है, पॉजिटिव निगेटिव ध्यान से देना, पॉजिटिव चीजें जुड़ेंगी, निगेटिव चीज घट जाएगी।
बताएँ प्यारे बच्चों। वेरी गुड, दिनेश यादव का सही है। सीमा ए गलत आ रहा है, ध्यान से देखें। हमको क्या करना है, इसका एरिया निकालना है, इसका एरिया निकालना है, इसका एरिया निकालना है, जोड़ देना है, क्योंकि एरिया क्या बताएगा, फोर्स और टाइम का मल्टीप्लीकेशन, और फोर्स और टाइम का मल्टीप्लीकेशन ही चेंज इन मोमेंटम होता है। इसका एरिया जब निकालेंगे, एरिया क्या होता है, half base into height. Base कितना है दो, और हाइट कितनी है तीन, सॉरी छह, हाइट कितनी है छह, तो दो से दो कट गया, इसका एरिया कितना आया सिक्स, प्लस का कि माइनस का, प्लस का, ठीक। इसका एरिया अगर निकालें नीचे वाले का, तो ये वाली साइड और ये वाली साइड इनका मल्टीप्लीकेशन होगा। ये वाली साइड तो पॉजिटिव है, लेकिन ये वाली साइड क्या है, निगेटिव, इसलिए इसका एरिया क्या आएगा, निगेटिव। अच्छा ये वाली साइड कितनी होगी, ये चार है, ये दो है, तो ये कितना बचा दो, यहां से यहां तक दो, यहां से यहां तक चार, तो ये कितना बचा दो। अच्छा नीचे की तरफ कितना है तीन, तीन इंटू दो छह, लेकिन माइनस का, तो इस प्लस के छह और इस माइनस के छह को जोड़ा गया तो अभी भी आंसर कितना आया जीरो, यानी हमारा आंसर सिर्फ और सिर्फ इस एरिया पे डिपेंड करता है। बात समझ में आई, सिर्फ और सिर्फ इस एरिया पे डिपेंड करता है। अब ये एरिया कितना होगा, यहां से यहां तक आठ है, यहां से यहां तक चार है, तो ये कितना बचा चार, और ये हाइट कितनी बची तीन, तो चार और तीन कितना हुआ बारह, और तुमको चेंज इन मोमेंटम निकालना है तो बारह newton, newton into second answer हो जाएगा। क्या क्वेश्चन कठिन था? क्वेश्चन कठिन बिल्कुल नहीं था। नीट 2014 आपको बस ये पता होना चाहिए कि एरिया क्या बताएगा, आपको ये पता होना चाहिए कि फोर्स की बेसिक डेफिनेशन क्या होती है, मास इंटू एक्सेलरेशन नहीं होती, change in momentum upon change in time होता है, उसी से दोनों फार्मूले बनते हैं। अच्छा अगला न्यूमेरिकल बताएं। यहां पर फोर्स और टाइम नहीं दिया, फोर्स और क्या दे दिया, डिस्प्लेसमेंट, और पूछ रहा है वर्क डन। क्या पूछ रहा है, वर्क डन। अगर फोर्स और डिस्प्लेसमेंट यानी वाई एक्सिस और एक्स एक्सिस दोनों को मल्टीप्लाई कर दे तो एरिया बनेगा, और फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट ही वर्क होता है, मतलब हमको एरिया निकालना है। <clears throat> राहुल का आया अठारह। नौ, चार, तेरह तेरह बटे दो, तेरह बटे दो इंटू दो, गलत है। वेरी गुड ये जो लंबा सा नाम है जिसका, उसने सही आंसर दिया, थर्टीन। दिनेश यादव गलत, निशा वेरी गुड बहुत बढ़िया, बहुत सुंदर। तो अब ध्यान से देखें, हमको क्या निकालना है? इस चीज़ का एरिया निकालना है। क्या चीज़? इस चीज़ का एरिया। इस चीज़ का एरिया निकालने के हमारे पास दो तरीके हैं। या तो हम ये एरिया निकाल लें और फिर ये एरिया निकाल लें और दोनों को ऐड कर दें। एक तो ये तरीका हुआ। दूसरा तरीका ये जो होता है, इसको बोलते हैं ट्रिपेजियम। इसमें दो पैरेलल साइड्स होती हैं, ये वाली साइड और ये वाली साइड दोनों पैरेलल है और दोनों के बीच में एक हाइट है। इस तरह के शेप को बोलते हैं ट्रेपेजियम। तो दोनों के एरिया का फार्मूला हमको पता होना चाहिए। इसको दोनों तरीके से निकाला जा सकता है। तो अब मैं क्या करूँगा, इसका देखो ऑप्शन थर्टीन सही है, अब मैं इसको सॉल्व करता हूँ दोनों तरीकों से। तो मेरे पास जो ग्राफ था वो कुछ इस तरह से था। ये वाली जो चीज़ है, ये वाली चीज़ मुझको दी हुई है दो, ठीक? और ये जो चीज़ है, ये वाली चीज़ कितनी है? यहाँ से लेके यहाँ तक बारह, यहाँ से लेके यहाँ तक तीन। तो ये वाली जो चीज़ बची बारह माइनस तीन बची, यानी कि नौ बची, ठीक? और ये वाली चीज़ कितनी है? ये वाली चीज़ इतनी है, मतलब seven minus three, seven minus three मतलब फोर। तो देखो यहाँ पर अगर मैं ट्रेपेजियम का फार्मूला लगाऊँ तो ट्रेपेजियम का जो एरिया होता है, एरिया ऑफ़ ट्रेपेजियम, वो होता है half half sum of parallel sides, sum of parallel sides into distance between them. और ये फार्मूला आपका बहुत बार इस्तेमाल होगा, इसलिए चाहो तो इसको याद रखो। जब दो साइड पैरेलल दिख जाएँ और इस तरह की चार साइड, चार भुजाओं की आकृति हो तो उसको ट्रेपेजियम बोलते हैं। उसके एरिया का ये फार्मूला होता है। हमको क्या करना है, वन अपॉइंट टू करना है। जो साइड्स पैरेलल है उनको ब्रैकेट में ऐड कर दो और उनके बीच के गैप को मल्टीप्लाई कर दो, ये फार्मूला है। तो क्या करेंगे, हाफ़, ये वाली साइड नौ, ये वाली साइड चार, तो नौ प्लस चार हो गया। और इन दोनों साइड के बीच की डिस्टेंस जो है वो दो है, दो से दो कट गया, नौ चार कितना हुआ, तेरह जूल आंसर।
दूसरा तरीका, आप ये एरिया निकाल लें। ये एरिया क्या होगा? Four into two, four into two कितना हुआ? एट। अब उसके बाद ये वाला एरिया निकालें, ये क्या होगा? हाफ बेस इंटू हाइट। देखो टोटल कितना है, टोटल आपका नौ है, नौ में से ये चार चला गया तो कितना बचा? पांच। तो बेस आ गया आपका फाइव, तो हाफ बेस आ गया फाइव और हाइट कितनी है? टू, टू से टू कट गया तो एरिया कितना आया? फाइव। फाइव और एट को ऐड कर दें तो आठ पांच तेरह, तब भी तेरह आया। तो दोनों तरीके से ये क्वेश्चन सॉल्व किया जा सकता था। इस तरह के क्वेश्चन बहुत आसान होते हैं, बस आपको एरिया और स्लोप का ज्ञान होना चाहिए। और ऐसे क्वेश्चन अक्सर कंपटीशन में पूछे जाते हैं। ये वाला बताएं, इसमें भी फोर्स और डिस्प्लेसमेंट दिया हुआ है, वर्क डन पूछा है, जीरो से छह मीटर तक वर्क डन बताना है, गलत मत करना। फिर से ट्रेपेजियम है, बार बार अनेक बार ट्रेपेजियम पूछा जाता है, फार्मूला रटने में कोई बुराई नहीं है। गलत, हाँ ये ऑप्शन बी जिसने बोला वो सही है, Vishal Yadav, Seema very good, Dinesh Yadav गलत है। देखें जल्दबाजी में कैलकुलेशन मिस्टेक की होगी और क्या। देखो ये ट्रेपेजियम है, ट्रेपेजियम का एरिया क्या लगाएंगे? Half sum of the parallel sides. ये वाली साइड कितनी? छह, ये वाली साइड कितनी? तीन, तो six plus three into gap between them, gap between them क्या है? तीन। अब ये छह तीन कितना हुआ? नौ, नौ और तीन ट्वेंटी सेवन बाई टू यानी थर्टीन पॉइंट फाइव। क्या समझ में आ रहा है या फिजिक्स से डर लग रहा है कि कुछ लोगों के प्राण निकल गए? बताते रहें कमेंट में जिनके जिनके प्राण निकल गए हों। अगला क्वेश्चन, अगली चीजें, अगली चीज अब स्टार्ट करते हैं डिफरेंशिएशन। डिफरेंशिएशन फॉर फॉर्मूलाज, ठीक। डिफरेंशिएशन फॉर्मूलाज में हम लोगों ने कौन कौन से फॉर्मूला देख लिए थे? तो हम लोगों ने ये वाला फॉर्मूला देखा था कि अगर y is equal to x की पावर n है और इसको डिफरेंशिएट करें तो ये जो पावर है ये नीचे आ जाती है और ऊपर पावर एक कम हो जाती है। इस तरह के हमने कुछ न्यूमेरिकल ट्राई किए। फिर उसके बाद हमने ये देखा कि y is equal to अगर कांस्टेंट हो जाए तो उसका डिफरेंशिएशन क्या जाता है? जीरो। फिर उसके बाद हमने ये देखा y is equal to a की पावर अगर x हो तो इसको डिफरेंशिएट करेंगे तो a की पावर x तो एज it is आ जाएगा। फिर उसके बाद लॉग का e लेंगे मतलब नेचुरल लॉग, और ये जो a था इसको उठा के यहाँ पे रख देंगे।
फिर उसके बाद हमने ये देखा, ये हमारा जनरल फॉर्मेट है। फिर हमने ये देखा इसका फार्मूला ई की पावर एक्स था, ई की power x as it is आ गया, और लॉग ई के साथ में ई आएगा जो कि वन हो जाएगा, जो कि वन हो जाएगा। तो यही फार्मूला बना। इतने फार्मूले हमने कल देखे थे। अच्छा अब ये फार्मूले देखो, अगर एल एन एक्स है मतलब natural log, log base e, log base e, उसके साथ अगर एक्स है तो इसका डिफ्रेंसिएशन होता है वन अपॉन एक्स, इसको याद रखें। अगर ये तुमको पता चल गया तो क्या हम ये न्यूमेरिकल कर सकते हैं? यहाँ पर e की पावर x या a की पावर x नहीं है, x की पावर x है, यानी दोनों वेरिएबल हैं। इसको पिछले वाले कॉन्सेप्ट से कंपेयर करें। यहाँ पर ये वाली चीज क्या थी? कांस्टेंट। ये वाली चीज क्या थी? कांस्टेंट। और सिर्फ ऊपर वाली जो चीज थी वही वेरिएबल थी। यहाँ पर दोनों वेरिएबल हैं, इसलिए इसको कांस्टेंट की तरह हम ट्रीट नहीं कर सकते। तरीका समझें, हम लोगों ने लॉग में फार्मूले पढ़े थे। लॉग यानी L N M into N, M into N, ये होता है L N M plus L N N. फिर हमने पढ़ा एल एन एम की पावर एन, तो पावर पहले आ जाती है, एल एन एम हो जाएगा, पावर इधर आ जाएगी। फिर हमने पढ़ा था L N M upon N is equal to L N M minus L N N. इस तरह की चीजें हम लोगों ने पढ़ी हैं। अब इस, इसको मैं ब्रेक करना चाहता हूं, मैं चाहता हूं एक्स अलग हो जाए और ये अलग हो जाए, तो मैं दोनों तरफ मुझे क्या लेना चाहिए? लॉग। अगर मैं दोनों तरफ लॉग ले लूं तो इधर क्या आया? एल एन वाई, और इधर क्या आया? एल एन एक्स की पावर एक्स। अब पावर तो इधर आ जाएगी, नीचे उतर आएगी, तो एक्स एल एन एक्स, ये फॉर्मेट बन गया। क्या बन गया? फॉर्मेट। अब आपको एक और फार्मूला याद होना चाहिए। इतना समझने में कोई दिक्कत है? मुझे नहीं लगता कोई दिक्कत होगी। दोनों तरफ क्या ले लिया? लॉग। यहाँ लॉग आ गया, यहाँ पे लॉग आया, पावर उतर आई, इतना कॉन्सेप्ट। अब यहाँ पर दो वेरिएबल हैं और दोनों वेरिएबल आपस में मल्टीप्लीकेशन में, इसका क्या फार्मूला होता है? अगर दो वेरिएबल मल्टीप्लाई में हैं तो एक साथ इनको कैसे डिफ्रेंशिएट करें? उसके लिए मैंने एक जगह फार्मूला लिख रखा है, उसको देख लेते हैं। यहाँ पे, हाँ, यहाँ पे मैंने क्या लिखा? मैंने लिखा कि अगर दो चीजें हैं, u है और v है, और दोनों आपके x हैं, मान लो x के फंक्शन है, ठीक है, इनमें से कोई भी कांस्टेंट नहीं है, दोनों x के फंक्शन है, तो हम क्या करेंगे, इसको पहले x के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर देंगे, फिर अगर प्लस लगाए तो प्लस लगाएँगे, माइनस लगाए तो माइनस लगाएँगे, और v इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे, यानी अलग-अलग डिफ्रेंशिएट करेंगे। एग्जाम्पल जैसे ये दिया हुआ है x cube और एक्स स्क्वायर, ये u plus v के फॉर्मेट है, यानी ये भी x का फंक्शन है, ये भी x का फंक्शन है, तो dy by D x कैसे निकालेंगे? सबसे पहले इसका डिफ्रेंशिएशन करेंगे, तो तीन आ गया नीचे और एक पावर कम हो गई, प्लस लगाए तो प्लस लगाओ, माइनस लगाए तो माइनस लगा दो, इसलिए प्लस माइनस दोनों यूज किए मैंने। अब इसका डिफ्रेंसिएशन अलग से करेंगे, यानी टू और पावर एक कम हो गई तो वन बची, तो वन लिखा नहीं जाता, तो ये हमारा आंसर हो गया। इस तरह की फॉर्मेट का ये एग्जाम्पल था। अगला फॉर्मेट होता है, ये भी एक्स का फंक्शन, ये भी एक्स का फंक्शन, दोनों का मल्टीप्लाई कर दिया जाए। इस तरह अगर लिखा हो तो क्या करें, समझें। जब इसका डिफ्रेंसिएशन करेंगे तो इन दोनों में से किसी एक चीज को हम एज it is रखेंगे। मान लो पहले मैंने u को एज it is रखा, v को डिफ्रेंशिएट कर दिया, फिर मैंने प्लस लगाया, v को एज it is रखा और u को डिफ्रेंशिएट कर दिया। जैसे, जैसे, जैसे के लिए वही ले लें एग्जाम्पल, ये वाला, यहाँ पर ये दोनों फंक्शन है, अब इन्हें मुझे डिफ्रेंशिएट करना है, तो मुझे पता है अगर कोई चीज लॉग में होती है उसका डिफ्रेंसिएशन करते हैं तो क्या आती है, वन अपॉन एक्स। तो अगर मैं y का डिफ्रेंसिएशन करूंगा तो क्या आएगा, one upon y, one upon y. और किसके रिस्पेक्ट में कर रहा हूं मैं, x के रिस्पेक्ट में। तो यहां पर मुझे एक बार dy भी लिखना पड़ेगा। जैसे देखें y is equal to x की पावर n होता था, हम डायरेक्ट क्या लिख देते थे, dy by dx is equal to n x की power n minus one. Actual में ये चीज डायरेक्ट नहीं होती है, ये चीज कैसे होती है ये समझें। Y का जब डिफ्रेंसिएशन करेंगे तो हम लिखेंगे dy, फिर उसके बाद इसका डिफ्रेंसिएशन करेंगे इधर, तो n x की पावर क्या है n, तो n पहले आ गया, फिर पावर एक कम हो गई, और किसका डिफ्रेंसिएशन कर रहे थे, x का, तो हमें dx यहाँ पे लिखना पड़ेगा। फिर हम क्या करते हैं, इस dx को नीचे ले आते हैं, तो ये फॉर्मेट बन जाती है। एक्चुअल में कैसे करते हैं, y का कर रहे हैं तो dy लिखें, जिसका कर रहे हैं उसमें आप फॉर्मूला को अप्लाई कर दें, यानी इसको नीचे ले आए, x की पावर n minus one कर किसका रहे थे, x का, तो dx आएगा, फिर dx को अगर नीचे ले आए तो dy by dx ये बना। यहां पर क्या करेंगे, यहां पर हम किसका कर रहे हैं, y का, तो y ln y का फार्मूला क्या हुआ, one upon one upon y, y है तो वन अपॉन y, x होता तो वन अपॉन x हो जाता, z होता तो वन अपॉन z हो जाता। अब किसका कर रहे थे, y का कर रहे थे ना, तो dy लिखना पड़ेगा, ठीक। अब यहाँ पे देखें, यहाँ पे इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन है, इनमें से किसी एक चीज को पहले रख लें, मान लो x को पहले रख लें, फिर हम दूसरे वाले का डिफ्रेंसिएशन करेंगे तो क्या आएगा, one upon x, one upon x d x, ठीक, प्लस एल एन एक्स को एज it is रखें, एल एन एक्स को एज it is रखें, एक्स का करेंगे तो क्या आएगा, वन, और किसका कर रहे थे, एक्स का, तो फिर से डी एक्स। अब डी एक्स को अगर कॉमन ले लें तो एक्स एक्स कैंसिल आउट हो गया, यहाँ पे बचा वन प्लस यहाँ पे बचा एल एन एक्स, और यहाँ पर आया डी एक्स, और यहाँ पर आया डी वाई अपॉन वाई। अब डी एक्स को नीचे ले आए और वाई का इधर मल्टीप्लाई करा दें तो d y by d x is equal to one plus l n x y. और वाई क्या चीज थी, वाई जो थी एक्स की पावर एक्स थी, तो मैं वाई की जगह क्या लिख सकता हूं, एक्स की पावर एक्स, और अंदर क्या आया, one plus l n x.
ध्यान से देखें। शुरुआत में कष्ट होगा, लेकिन एक दो न्यूमेरिकल लगा लोगे तुमको पता चल जाएगा कैसे क्या करना है। स्क्रीनशॉट ले लें। अरे समझ में आया? क्या किया? वेरिएबल की पावर वेरिएबल, जब ऐसी क्रिटिकल कंडीशन आई तो दोनों तरफ मैंने लॉग ले लिया, क्योंकि लॉग में ही ताकत है इस पावर को नीचे लाने की। तो लॉग y इधर हो गया, इधर हो गया एल एन एक्स की पावर x, अब x तो इधर आ गया और एल एन एक्स ऐसे रखा रहा। अब हम क्या देख रहे हैं कि दो चीजों का मल्टीप्लीकेशन हो रहा है और दोनों चीजें वेरिएबल हैं। इसके लिए हमारे पास तरीका क्या है, पहले इसको रखे रहो, दूसरे वाले का कर दो, फिर प्लस लगाओ, दूसरे वाले को रखे रहो, पहले वाले को कर दो। तरीका क्या हुआ, इसको जब डिफ्रेंशिएट किया तो वन अपॉन वाई, और किसका कर रहे थे, वाई का, तो डी वाई लिख दिया। अब यहाँ पर एक्स को एज it is रखा, एल एन एक्स का किया तो वन अपॉन एक्स आया, लेकिन एक्स का कर रहे थे तो डी एक्स लिखना पड़ेगा, प्लस फिर एल एन एक्स को एज it is रखा, एक्स का डिफ्रेंसिएशन क्या आता है वन, और चूंकि एक्स का कर रहे थे तो डी एक्स लिखना पड़ेगा। अब डी एक्स डी एक्स इन दोनों जगह से मैंने कॉमन ले लिया, एक्स एक्स कट गया तो वन बचा, यहाँ पे एल एन एक्स बचा, ये ब्रैकेट था। अब मुझे क्या निकालना था, D Y by D X निकालना था, तो मैं डी एक्स को नीचे लाना चाहता हूँ और वाई का इधर मल्टीप्लाई कराना चाहता हूँ, तो डी एक्स मैं नीचे ले आया, वाई से मैंने मल्टीप्लाई करा दिया, और वाई था क्या, एक्स की पावर एक्स, तो एक्स की पावर एक्स और बाकी जितनी चीज बची थी ऐसे लिख दिया। समझ में आया? चले गए सन्नाटे में। अगर ये आया तो अगला क्वेश्चन खुद करें, ये वाला क्वेश्चन खुद करें। अब x की पावर वन अपॉन एक्स है, करके बताएं। जब तक खुद हाथ पैर नहीं चलाओगे कुछ नहीं समझ में आना। मास्टर करके चला जाएगा, तुम भूल जाओगे दो दिन बाद। <clears throat> अच्छा चलो देख लेते हैं। तो x की पावर वन अपॉन एक्स, जब मैं ये देख रहा हूं कि वेरिएबल की पावर वेरिएबल हो गई तो मेरा धर्म है दोनों तरफ लॉग लेने का, क्योंकि उसी में ताकत है उस वेरिएबल को नीचे ला पाए। तो मैंने क्या लिया, L N, L N Y is equal to L N X की पावर वन अपॉन एक्स। अब ये पावर नीचे आ जाएगी तो one upon x L N x. अब मेरे पास दो ऐसे फॉर्मेट हो गए जो कि दोनों वेरिएबल हैं। अब इनको डिफ्रेंशिएट करने का क्या तरीका है, एक को रखो दूसरे का करो, प्लस दूस-, दूसरे को रखो पहले का करो, ठीक है। तो अब मैं यहाँ पे करूंगा दोनों तरफ डिफ्रेंशिएट। तो इधर जब मैंने डिफ्रेंशिएशन किया तो ये आया वन अपॉन वाई, और चूंकि मैं वाई का कर रहा था तो डी वाई लिखना मेरा धर्म है। अब यहाँ पे one upon x, L N x का किया तो वन अपॉन एक्स आ गया, चूंकि हम एक्स का कर रहे थे तो डी एक्स लिखना पड़ेगा, प्लस अब एल एन एक्स को एज it is रखेंगे।
एल एन एक्स को एज it is रखेंगे और वन अपॉन एक्स का डिफ्रेंसिएशन करेंगे। वन अपॉन एक्स का डिफ्रेंसिएशन क्या होता है? देखें, अगर y होता वन अपॉन एक्स तो इसको क्या लिख सकते थे हम x की पावर माइनस वन ठीक? X की पावर n का डिफ्रेंसिएशन क्या होता है? Dy by D x power नीचे आ जाती है और फिर उसके बाद इसकी पावर एक और कम हो जाती है तो माइनस वन था तो माइनस टू हो गया। माइनस टू इसको नीचे ले जाओ तो minus one upon x square is the answer ठीक? तो जब मैं वन अपॉन एक्स का डिफ्रेंसिएशन करूँगा तो आंसर क्या आएगा? Minus one upon x square. चूँकि मैं एक्स का कर रहा था इसलिए dx लिखना पड़ेगा। अब इन दोनों टर्म से dx को कॉमन ले लें। यहाँ पर क्या आया? वन अपॉन एक्स स्क्वायर, यहाँ पर आया वन अपॉन एक्स स्क्वायर, और यहाँ पे dx लिखा है तो मैं ऊपर dx लिख देता हूँ। तो dx upon x square, फिर माइनस लगा तो माइनस लगाएँगे, l n x dx upon x square, dx upon x square को कॉमन ले लें, dx upon x square को कॉमन ले लें, तो यहाँ पे बचा वन, यहाँ पे बचा एल एन एक्स, यहाँ पर क्या है? dy upon y। अब y मैं इधर ले जाना चाहता हूँ और x इधर ले आना चाहता हूँ, इन दोनों को इंटरचेंज करना चाहता हूँ, तो क्या आएगा? Dy upon dx is equal to y upon x square one minus l n x. Y क्या चीज है? X की पावर वन अपॉन एक्स, तो y की जगह रख दो x की power one upon x upon x square one minus l n x. कम से कम यहाँ तक आपको डिफ्रेंशिएट करना पड़ता है। चले गए सन्नाटे में कि समझ में आ रहा है? अरे कुछ तो बोलो, कुछ नहीं आया समझ में, दोबारा बताएँ। जैसे पिछला न्यूमेरिकल किया था बस वैसे ही करना है। वेरिएबल की पावर वेरिएबल था तो दोनों तरफ एल एन ले लिया, यहाँ पे एल एन हो गया, यहाँ पे एल एन हो गया, तो l n y is equal to l n x की power one upon x, x की पावर एल एन, एम की पावर एन का फॉर्मेट है, यानी एन पहले आ जाएगा, तो वन अपॉन एक्स पहले आ गया और एल एन के साथ एक्स एज it is रखा रहा। अब ये भी एक्स का फॉर्मेट है, ये भी एक्स का फॉर्मेट है, तो इसका नियम क्या था? नियम यह था कि पहले इसको रखेंगे, इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे, फिर इसको रखेंगे, इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे। तो अब मैं इन दोनों, दोनों तरफ डिफ्रेंशिएशन करूँगा, तो इसका डिफ्रेंशिएशन किया तो एल एन का फॉर्मेट था तो वन अपॉन वाई आ गया, वाई रखा था तो वाई आ गया, जेड होता जेड आता, एक्स होता तो एक्स आता, ठीक है, एल एन वाई था तो वन अपॉन वाई आया, क्योंकि मैं वाई का कर रहा हूं तो डी वाई आया। अब वन अपॉन एक्स को एज it is रखा, एल एन एक्स का डिफ्रेंशिएशन वन अपॉन एक्स हुआ, चूँकि मैं एक्स का कर रहा था तो डी एक्स लिखना पड़ेगा, प्लस एल एन एक्स को एज it is रखेंगे। वन अपॉन एक्स का डिफ्रेंसिएशन करके देखा, वन अपॉन एक्स का डिफ्रेंसिएशन करके देखा, y is equal to one upon x मान लिया, x ऊपर गया तो माइनस वन पावर हो गई। X की पावर n को कैसे सॉल्व करते हैं, पावर नीचे आती है फिर पावर में एक और कम होता है, मतलब और माइनस वन करें तो माइनस टू हो गया, माइनस टू नीचे चला गया तो पावर प्लस टू हो गई और ऊपर क्या बचा था माइनस वन। तो ये इसका सॉल्यूशन हुआ, इसका सॉल्यूशन। तो जब मैंने वन अपॉन एक्स को डिफ्रेंशिएट किया तो ये आया, ठीक, इतनी कैलकुलेशन करके देखा। और चूंकि मैं x का कर रहा था इसलिए dx लिखा। अब यहां पर भी dx दिख रहा है और यहां पर भी dx दिख रहा है, तो इन दोनों टर्म में से dx को कॉमन लेना है मुझे। पहले मैं इसको सिंप्लीफाई करूंगा, one upon x, one upon x क्या हुआ, एक्स स्क्वायर डिनोमिनेटर में, न्यूमरेटर में dx, यहां पर माइनस लगा तो माइनस पहले लिख देंगे, l n x upon x square, तो l n x upon x square और dx। फिर मैं देख रहा हूँ dx upon x square, dx upon x square दोनों से कॉमन हो सकता है। इसको जब कॉमन लिया तो यहाँ बचा वन और यहाँ बचा एल एन एक्स और यहाँ बचा माइनस। अब मुझे तो dy by D x निकालना था ना, तो dx को मैं नीचे लाना चाहता हूँ, तो y को ऊपर ले जाऊं, तो यहां से dx नीचे ले आए तो dy by D x हो गया, y ऊपर चला गया तो यहाँ y हो गया, नीचे तो एक्स स्क्वायर लिखा ही था और यहाँ पे जो लिखा था वो वैसे ही रहेगा। Y की वैल्यू पुट कर दी जो मुझे क्वेश्चन में दी थी, x की पावर वन अपॉन एक्स। अब समझ में आया कि नहीं सीमा, तुमको समझ में आया? सेकेंड स्टेप में प्रॉब्लम देना तुम्हें। <clears throat> चलो आगे बढ़ते हैं। अब कुछ और फार्मूले हैं मेरे पास, जैसे y is equal to sine x है, तो sin x का डिफरेंशिएशन होता है cos x, cos x का डिफरेंशिएशन होता है sin x with minus sin, ठीक। तो cos x के डिफरेंशिएशन देखो, sin का डिफरेंशिएशन cos, cos का sin, बस cos वाले में हमको माइनस लगा देना है। tan का होता है sec square x plus के साथ, cosec x का होता है cosec x into cot x minus के साथ। देखो तुमको सिर्फ ये तीन फार्मूले ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं फिजिक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से। ये गणित में इस्तेमाल हो सकता है और ये वाला भी गणित में इस्तेमाल हो सकता है, लेकिन हमारी फिजिक्स में सिर्फ साइन, कॉस और टेन का बहुत महत्व है। क्यों? क्योंकि जो फोर्सेस होते हैं उनके हम कंपोनेंट आगे चल के लेंगे, तो एक आएगा कॉस में, एक आएगा साइन में, और उसका जब हम इंटीग्रेशन करेंगे, डिफरेंशिएशन करेंगे, तो ये दोनों फार्मूले हमारे लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो बहुत आसान भी है। साइन का डिफरेंशिएशन क्या है? कॉस, और कॉस का डिफरेंशिएशन साइन, बस माइनस का ध्यान देना है। टेन का होता है सेक स्क्वायर एक्स, इतना याद रखो। अगर ये भी याद कर सकते हो तो बहुत अच्छी बात, ठीक। अच्छा, अगली चीज, ये तीन तरह के फॉर्मेट होते हैं, u plus we वाला, u plus minus we वाला, u into we वाला। ये दोनों मैंने समझा दिए, एक एक एग्जांपल ले लिया। ये वाला एग्जांपल सॉल्व करके बताओ जरा, ये दोनों u into we वाला मल्टीप्लिकेशन है, सॉल्व करें और बताएं कितना आया।
क्या करेंगे? इसका डिफ्रेंसिएशन करना है D Y by D X. पहले इसको रखे रहेंगे, इसका डिफ्रेंसिएशन करेंगे, तो एक्स को रखे रहे, साइन एक्स का डिफ्रेंसिएशन क्या हुआ? कॉस एक्स, पीछे फार्मूला लिखा हुआ था, प्लस साइन एक्स को एज इट इज रखेंगे, एक्स का डिफ्रेंसिएशन होता है वन। यहाँ पे भी डीएक्स आता, यहाँ पे भी डीएक्स आता, लेकिन दोनों को कॉमन लेके मैंने डिवाइड कर दिया, इसलिए डायरेक्ट लिख दिया dy by dx. नहीं तो तुम इसको ऐसे लिख सकते थे कि y का डिफ्रेंसिएशन क्या हुआ? dy, फिर x को एज इट इज रखा, साइन एक्स का डिफ्रेंसिएशन हुआ कॉस एक्स, और चूंकि हम x का कर रहे थे इसलिए dx लिखेंगे, प्लस साइन एक्स को एज इट इज रखेंगे, वन का डिफरेंशिएशन, x का डिफ्रेंसिएशन वन, और चूंकि हम x का कर रहे हैं तो dx लिखेंगे। अब उसके बाद dx common ले लो, यहां से यहां से, तो यहां क्या बचा? X cos x, x cos x बचा, और यहाँ पे बचा sin x, और बाहर क्या आ गया dx, और इधर क्या आ गया dy। अब dx को नीचे उतार लो, तो dy by dx is equal to x cos x plus sin x, x cos x plus sin x। चाहे तो डायरेक्ट लिख दें और चाहे तो इतने स्टेप और लिखें, लेकिन आएगा वही। गणित में तरीका चेंज हो सकता है, लंबाई चेंज हो सकती है, लेकिन अगर स्टेप बाय स्टेप आपने सही किया है तो आंसर कभी चेंज नहीं होगा। ठीक, इसका स्क्रीनशॉट ले लें। अच्छा, एक और तरह का फॉर्मेट होता है u upon v, और दोनों वेरिएबल हैं, मतलब दोनों में x होगा या y होगा, दोनों वेरिएबल हैं। ऐसे केस में क्या करते हैं, जब dy by dx निकालते हैं तो इस v को पहले हम ऊपर ले जाते हैं और ऐसे ही रखते हैं और u का डिफ्रेंसिएशन करते हैं, फिर हम माइनस लगाते हैं, u को अब एज इट इज रखते हैं, v का डिफ्रेंसिएशन करते हैं, और फिर नीचे जो v था उसका हम स्क्वायर करके डिवाइड कर देते हैं। फिर से सुने, u upon v का करना था, v को ऊपर ले जाएं, एज इट इज रख दें, u का डिफ्रेंसिएशन कर दें, फिर माइनस लगा दें, u को एज इट इज रखें, v का डिफ्रेंसिएशन कर दें, और फिर चूंकि डिनोमिनेटर में v था इसलिए अब v का स्क्वायर हो जाएगा। जैसे यहाँ पे इसको हमें सॉल्व करना है, sin x upon x, दोनों तरफ आपका वेरिएबल है, तो dy by dx क्या निकाला गया, ध्यान से देखें, ये v है, इसको एज इट इज रखेंगे और इसका डिफ्रेंसिएशन करेंगे, तो sin का डिफ्रेंसिएशन cos x, फिर माइनस लगाएंगे, sin x को ऐसे ऐसे ही रख देंगे और इसका x का डिफ्रेंसिएशन करेंगे, x का डिफ्रेंसिएशन होता है वन अपॉन डिनोमिनेटर में x लिखा था, x की पावर टू कर दें, अगर x स्क्वायर लिखा होता तो पावर तीन हो जाती, समझ रहे हैं ना।
हाँ जो भी है। तो अगर x लिखा है तो ये हो गया। अब देखें d y by d x is equal to simplify कर लेते हैं तो ये हो गया x cos x और यहाँ पे माइनस का sine x upon x square this is the final answer एक क्वेश्चन आप करेंगे, अगर मैं दूँ y is equal to cos x upon x तो dy by D x बताएँ। प्रैक्टिस है प्रैक्टिस पहले वाले को देखें, दूसरा वाला लगाएँ। लास्ट स्लाइड का स्क्रीनशॉट लेना है। अच्छा ले लो। ले लो स्क्रीनशॉट ले लो। अगला, खुद करके बताएँ। एक मैंने बताया, एक तुम करो। अगर अभी नहीं किया तो बेटा आगे चल के रोगे, क्योंकि लगेगा नहीं। इतिहास गवाह है, तुरंत का तुरंत जिसने प्रैक्टिस किया है वो आगे बढ़ गया है। जो आलस कर गया वो बहुत पीछे निकल गया है। लगाते हैं। तो इसमें क्या करना पड़ेगा? वही करना पड़ेगा d y by d x जो नीचे वाला टर्म है उसको पहले लिखें, उसके साथ कुछ ना करें, ऊपर वाले को डिफ्रेंशिएट करें। तो cos x का डिफ्रेंशिएशन माइनस का साइन x, फिर हम माइनस का साइन लगाएँगे और ऊपर वाले टर्म को एज it is रखेंगे और नीचे वाले टर्म का डिफ्रेंशिएशन करेंगे। तो x का डिफ्रेंशिएशन होता है वन। अच्छा नीचे x था, जो भी था उसका स्क्वायर कर दो, जो भी था उसका क्या कर दो, स्क्वायर कर दो। X स्क्वायर होता है तो x स्क्वायर का स्क्वायर कर देते हैं, कुछ भी होता है उसका स्क्वायर कर देते हैं। अब dy by D x यहां पर माइनस दोनों जगह आएगा, तो यहाँ पे आया माइनस का x sin x माइनस का cos x upon x square. This will be the answer. क्या आपका यही आया था? वेरी गुड, सीमा को तो यही आया था। ईशांत यादव गलत हो गया नीचे, अच्छा एक्स स्क्वायर लिखा हुआ है, लेकिन एक्स कॉस एक्स आपने माइनस नहीं किया ईशांत, पहला बेटा माइनस आएगा। राहुल, सुमित, राखी, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, सब कुछ तो आ गया तुम लोगों को। अब तुम लोगों को सब कुछ आ गया। अब देखो मैं न्यूमेरिकल देता जाऊंगा, आप लोग करते जाना। जैसे एक न्यूमेरिकल मैं ले लेता हूं, y is equal to five x square plus one upon under root x plus two to the power x plus sine x. Find out dy by dx.
क्वेश्चन की लेंथ देख के ना डरें, ये u plus we का फॉर्मेट है, हर एक को अलग अलग करना पड़ेगा और आराम से निकलेगा। पहले तुम थोड़ा सा ट्राई करो, फिर मैं पूरा बताता हूं। <clears throat> आगे की गणित में डिफरेंशिएशन है, अगर अभी नहीं सीख पाए तो आगे हवा नहीं लगेगी, डर लगेगा फिर, इसलिए अभी थोड़ी सी प्रैक्टिस जरूरी है। अब देखो मैं करता हूं इसे, इसका डिफरेंशिएशन करेंगे तो क्या लिखेंगे हम, dy by D x. अच्छा, ये फाइव जो है वो कांस्टेंट है, इसको एज इट इज लिखेंगे। एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन करना है तो पावर पहले नीचे आएगी और फिर पावर में एक कम हो जाएगा, यानी दो था तो वन हो गया, ठीक, और वन लिखा नहीं जाता है, वन लिखना थोड़ा अजीब लगता है इसलिए मैं नहीं लिखूंगा। अच्छा, plus one upon under root x, one upon under root x का क्या मतलब हुआ, वन अपॉन अंडर रूट का एक्स का ये मतलब हुआ वन अपॉन एक्स की पावर वन अपॉन टू। इसको जब ऊपर ले जाएंगे तो एक्स की पावर आएगा माइनस वन अपॉन टू। जब इसका डिफ्रेंसिएशन करेंगे तो क्या आएगा, minus one upon two, power उतर आई, फिर एक्स की पावर जो लिखी थी उसमें एक और माइनस कर दो तो क्या हो गया ये minus one upon two x की power minus three by two. तो ये आपका रिजल्ट आया। इसको एज इट इज भी लिख सकते हैं, तो इसको जब हम एज इट इज लिखेंगे, देख लेना भैया कैलकुलेशन मिस्टेक तो नहीं है, माइनस वन बाई टू फिर माइनस वन किया माइनस थ्री बाई टू, ठीक है। तो ये आ गया, प्लस लगा हुआ है तो इसको मैं माइनस कर देता हूं, तो यहाँ पे आएगा minus one upon two x की power minus three by two. तो मैंने इसका डिफ्रेंसिएशन कर दिया, इसका डिफ्रेंसिएशन कर दिया। अब टू की पावर एक्स, टू की पावर एक्स का फॉर्मेट क्या है, टू की पावर एक्स का फॉर्मेट है जैसे ए की पावर एक्स का था, क्योंकि ए उसमें कांस्टेंट हुआ करता था, और इसका फार्मूला हमें पता है क्या होता था, ए की power x L N A, L N मतलब log e, log base e, ठीक, और ए जो था वो यहां आ गया। अब यहाँ ए की जगह कौन है, दो, तो जहां जहां ए लिखा है वहां वहां दो आएगा। तो इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो जो लिखा था वो वैसे ही लिखा रहेगा, इंटू एल एन के साथ कौन आएगा, दो, ठीक, प्लस साइन एक्स का डिफरेंशिएशन कॉस एक्स होता है, खत्म, यही आंसर हो गया हमारा। ये हो गया डिफरेंशिएशन। ध्यान से देख लें, ध्यान से देख लें, स्क्रीनशॉट ले लें।
अगला क्वेश्चन करते हैं। अपने पास चार मिनट है, किसी कोई डाउट हो पूछ लेना। तो अगला क्वेश्चन है y is equal to x की पावर फोर प्लस e की power x plus l n x plus cos x. देखें dy by D x जब हम इसका करेंगे तो क्या होगा, चार नीचे आ जाएगा, पावर एक कम हो गई तीन। E की पावर x का e की पावर x ही होता है, एल एन एक्स का वन अपॉन एक्स होता है, कॉस एक्स का माइनस साइन एक्स होता है। This is the answer. क्या सबको समझ में आ रहा है कि प्राण पखेरु उड़े जा रहे हैं? अगला question, y is equal to x square e की पावर x। अब यहाँ पे मल्टीप्लीकेशन में है चीजें। फिर उसके बाद अगला क्वेश्चन करेंगे, y is equal to sin x ln x, sin x ln x, ठीक। देखो वन बाई वन करते हैं। जब मल्टीप्लीकेशन में होता है तो क्या नियम होता है, पहले वाले को पकड़ के रखो दूसरे का कर दो, फिर प्लस लगा दो, दूसरे को पकड़ के रखो पहले का करो। तो d y by d x करेंगे, पहले वाले को एज it is रखेंगे, e की पावर x का डिफ्रेंसिएशन करेंगे तो e की पावर x ही आया, प्लस अब e की पावर x को पकड़ के रखेंगे और x square का करेंगे तो टू नीचे आ जाएगा और पावर एक कम हो गई मतलब वन बचा और वन लिखा नहीं जाता है, तो ये हमारा आंसर हो गया। यहाँ पे देखें दो का मल्टीप्लीकेशन है, पहले को पकड़ो दूसरे का करो, दूसरे को पकड़ो पहले करो, बीच में प्लस लगेगा, तो d y by d x, sine x को पकड़ लिया, एल एन एक्स हो गया वन अपॉन एक्स, फिर एल एन एक्स को पकड़ लिया, साइन एक्स का हो गया कॉस एक्स। आंसर स्क्रीनशॉट ले लें। क्या समझ में आ रहा है? सब सन्नाटे में आ रहा है। राहुल को आता है, राहुल को समझ में आ रहा है, सुमित को भी आ रहा है, वेरी गुड। अब देखो कुछ ऐसा करा दें जो आपके फिजिक्स में काम आए, जैसे मान लो डिस्प्लेसमेंट दिया हुआ है, डिस्प्लेसमेंट दिया हुआ है five t square plus Three t plus four. और आपसे पूछा वेलोसिटी बताओ, वेलोसिटी बताइए time is equal to two second में, एक्सेलरेशन बताइए time is equal to one second में। क्या करेंगे? वेलोसिटी की डेफिनेशन क्या होती है? Rate of change of displacement with respect to time, change of displacement upon change in time. यानी डिस्प्लेसमेंट को डिफरेंशिएट करना किसके रिस्पेक्ट में करना है? टाइम के रिस्पेक्ट में, एक्स के रिस्पेक्ट में नहीं करना। और हमें टाइम की इक्वेशन दी है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इसका जब डिफरेंशिएशन किया तो पाँच तो ऐसे ही लिखा रहा, दो नीचे आ गया और पावर एक कम हो गई, मतलब दो थी तो एक हो गई, प्लस तीन, इसका डिफरेंशिएशन वन हो जाएगा और इसका डिफरेंशिएशन जीरो हो जाएगा। तो हमारे पास कितना आया? Five into two, ten t plus three, ये आया। लेकिन हमें वेलोसिटी कितने टाइम में पूछ रहा है? दो सेकंड में। कितने सेकंड में? दो सेकंड में। तो यहाँ पे टाइम की जगह क्या रख देंगे हम? दो। टाइम की जगह क्या रख देंगे? T is equal to two. तो कितना आया? Ten into two plus three is equal to twenty three metre per second. ये अगर मीटर में दिया हुआ है तो। अब मान लो एक्सेलेरेशन पूछ रहा है, तो एक्सेलेरेशन क्या होता है? Change in velocity upon change in time. Velocity की ये इक्वेशन आई, ये इक्वेशन किसकी थी? वेलोसिटी की। इस इक्वेशन को टाइम के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट कर दोगे तो एक्सेलेरेशन आ जाएगा। तो दस तो ऐसे ही लिखा रहा, टी का डिफरेंशिएशन हो गया वन प्लस कांस्टेंट का डिफरेंशिएशन हो गया जीरो, तो एक्सेलेरेशन कितना आ गया? Ten metre per second square. और ये टाइम पे डिपेंड नहीं कर रहा, इसीलिए इसको बोला जाएगा constant acceleration. Constant acceleration time के साथ ये बदलेगा नहीं। देखो टाइम तो ओवर हो चुका है। यह डिस्प्लेसमेंट दिया हुआ था और हमें निकालना था वेलोसिटी समय टाइम बराबर दो सेकंड पे, तो इसको हमने टाइम के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट किया, तो पाँच को ऐसे ही रखेंगे, टी स्क्वायर का डिफरेंशिएशन करेंगे, पावर नीचे आ गई और पावर एक कम हो गई, मतलब पावर ऑफ वन बची। फिर तीन को ऐसे ही रखेंगे, टी का डिफरेंशिएशन वन हो गया और चार का डिफरेंशिएशन जीरो हो गया। अब ये जो रिजल्ट है इसको ध्यान से देखें, पाँच इंटू दो दस हो गया और टी बचा हुआ है प्लस तीन बचा हुआ है। ये वेलोसिटी की इक्वेशन आई डिफरेंशिएट करने पे। अब हमसे पूछा टाइम बराबर दो सेकंड पे, तो यहाँ पे टी की जगह क्या रख दे? दो सेकंड। तो वेलोसिटी दो सेकंड में कितनी होगी ये निकल आएगी, तो कितनी निकली? दस इंटू दो बीस, बीस प्लस तीन तेईस। अब हमसे पूछा एक्सेलेरेशन बताओ टाइम बराबर एक सेकंड में, तो वेलोसिटी जो हमने निकाली उसको दोबारा डिफरेंशिएट कर देंगे तो क्या जाएगा? एक्सेलेरेशन। इसको डिफरेंशिएट करेंगे, टी का डिफरेंशिएशन हो गया वन, तीन का हो गया जीरो, यानी कि दस इंटू वन कितना हुआ? दस। इसमें टाइम आया ही नहीं, टाइम नहीं आया मतलब टाइम पे डिपेंड नहीं कर रहा, ये कांस्टेंट है। अब समझ में आ गया राहुल?
क्लास को ओवर करें?
हाँ सर करिए हो गया टाइम।
हाँ ओवर कर दो।